आज की वीडियो के वाल बच्चों के लिए जिनको के वाल मंटिप्लिकेशन सीखना है कर आपको मंटिप्लिकेशन सीखना है बच्चों तो वीडियो को एंड तक देखिएगा को तरीका सीखना किस तरीके से किया जाता है मंटिप्लिकेशन तो पहले हम नंबर लेते हैं फिर उसके बाद मंटिप्लाई करके उसको हम देखेंगे किस तरीके से किया जाता है तो पहले हम 2 डिजिट के मंटिप्लिकेशन को लेते हैं जैसे कि 22 हो गया और आपका हो गया 23 को multiply करना है ठीक और नमबल ले लेते हैं 52 को 52 को हमें 73 से multiply करना है और 82 को हमें 12 से multiply करना है ठीक है अब सीखते हैं किस तरीके से multiplication किया जाता है multiplication करने के लिए आपको table आने जरूरी है ठीक है तो table अगर आपको आती है तो multiplication बहुत असानी से कर ले जाओगे तो देखो multiplication करने के लिए आपको क्या करना रहता है जो number आपको दिया गया है जैसे यहाँ पर आपको 3 दिया गया है थ्री जो नंबर दिया गया है उसको उपर जितने भी नंबर दिये गए उस पर multiply करिए ठीक multiply करने पर जो भी आंसर आए उसको लिखते जाईए जैसे कि 3 को मैं 2 से multiply करूंगा तो क्या आएगा 3 to just 6 तो हम 6 लिख देंगे फिर 3 को मैं 2 में multiply करूंगा यानि कि 3 का table 2 बार पढ़ूंगा तो क्या आएगा 3 बंजा 3, 3 to just 6 तो 6 में लिख दूंगा ठीक अब यहाँ पर मैं एक cross लगाऊंगा ठीक है जब भी आप two digit के number को multiply करते हो ना फिर जब आप यह वाले number पर पहुंचोगे तो यहाँ पर एक cross लगाना पढ़ेगा ठीक है यानि कि इसके नीचे कोई भी number नहीं लिखा जाएगा ठीक एक number छोड़ा जाता है यह नियम होता है ठीक है अब देखो बच्चों क्या करना multiplication यानि की plus sum करना रहेगा तो sum करने के लिए करिए देखिए six के नीचे कुछ नहीं है तो अपके वस्तिक्स लिखोगे six के नीचे four है तो ten हो जाएगा ten का आप लिखोगे zero और one हो जाएगा carry तो four और one five यह हो गया आपका answer ठीक अब देखिए अगर आपको नहीं समझ में हो तो हम दूसरा भी करने है ठीक अब देखिए इसमें क्या करना है इसमें भी वही करना है सभी multiplication इसी तरीके से होते हैं अब देखिए यहां पर है three और इसको इसका table हमें पढ़ना है two बार इसका table two बार पढ़ना है तो three one जा three three two जा six फिर six लिख दीजिए अब इसका table आप five में पढ़िये ठीक जो उपर number दीए हैं उन समय आपको इनका table पढ़ना है जो table पढ़के जो भी आए उसका जो भी आ आप छोड़ कर लिखना रहता ठीक है अगर आप cross नहीं लगाते हो तो केवल एक number छोड़ दो ठीक इसके नीजे कुछ नहीं लिख जीरो लिख दो ठीक केवल एक number हमें आप छोड़ना रहता है यहां से में लिखना रहेगा जो इसका table पढ़ने पर ऊपर वाले पर आएगा यहां से लिखना पड़ेगा यहां पर कुछ नहीं लिखना पड़ेगा देखो टेबल पढ़ते हैं 7777 जब 14 14 का 4 लिखोगे अब carry आप जानते ही हो जब 2 digit का number आता है तो आगे वाले में carry जला जाता है ठीक तो हम यहां पर एक carry देते हैं कि ले जाओ तुम तो अब इसका टेबल इसमें पढ़ोगे 7 का टेबल 5 में पढ़ोगे कितना है 35 आएगा ठीक 35 आएगा ऊपर 1 carry भी है तो 35 और 1 36 तो 36 लिखती जिए अब क्या करेंगे addition करेंगे जैसे इसमें किये थे तो 6 के नीचे 0 है तो के बल 6 रह जाएगा ठीक 5 के नीचे 4 है तो 9 हो जाएगा 1 के नी 3 का हो जाएगा 3 यह हो जाएगा आपका अंसल इस तरीके सोगे हमारा multiplication अगर अभी भी नहीं आपको समझ मैं तो एक और करते हैं दिखिए अब इसका multiplication 2 का multiplication 2 का टेबल 2 में पढ़िए 2 2 जा 4 ठीक 4 लिख दिए अब 2 को 8 बार पढ़िए 2 8 जा 16 16 लिख दीजिए अब यहां पर हमें कुछ नहीं तो मैं क्रॉस लगा दू यह पर जीरो लगा दू यहां पर यहां पर एक डिजिट छोड़ दू ठीक सब आपका सही रहेगा ठीक है लेकिन यहां पर क्रॉस लगाते तो यह ज्यादा बैटर माना जाता है अब दिखिए यह इस तरीके सी यह होगा आपका मंटीप्लिकेशन पूरा थे तो टू डीजिट के ढमर को मंटिपलाई इस तरीके से के जाता है झाल यह आधर बटे बीजिट को जान दे किस तरीके से मंटिपलाई करेंगे जैसे हमने 2 डिजिट को नंबर को किये वासे सेम तो सेम 3 डिजिट के नंबर को भी करेंगे लेकिन एक बार देखते हैं देखिए मैं नंबर लेता हूं फहले 3, 5, 2 2, 3, 4 ठीक इसको multiply करना है और नंबर लेते हैं क्या लें 1, 2, 1 2, 1, 2, ठीक अब यहाँ पर एक नंबर यहाथा लोगँगे जिसमें की ऊपर 3 डिजित रहेंगे लेकर नीचे 2 डिजित रहेंगे उसको आप कैसे multiply करेंगे तो देखते हैं ठीक तो यहाँ पर ले लेता हूं 5, 2, 3 और यहाँ पर ले लेता हूं 31 sorry 32 ले लेता हूं अब इनको भी हमें multiply करना है अब देखे कैसे करेंगे इसको करने के लिए हमें टेबल आने जरूरी होती है तो अब देखे यहाँ पर 4 है तो 4 का टेबल इन समय पढ़िए ठीक है जो आए उसको लिखते जाए तो 4 बंज़ा 4, 4, 2, 8 4 का टेबल 2 में पढ़ोगे तो 8 आएगा 8 लिख दो 4 का टेबल 5 में पढ़ोगे तो 20 आएगा तो 20 का लिखोगी क्या कि अब जीरो और 2 जाएगा आगे वाले में क्यारी अब 4 बंज़ा 4, 4, 2, 4, 3, 4, 3, 12, 3 में पढ़ोगे तो 4, 3, 12 का और यह 2 उपर भी है तो 14 हो जाएग अब देखिए अब 3 डिजिट के नंबर को 3 को ऊपर वाले में मंटिप्लाइ करिए ठीक तो 3 बंज़ा 3, 3, 2, 6 ठीक 3 बंज़ा 3, 3, 5, 15 15 का 5 आगे वाले में 1 क्यारी 3, 3, 9 और 1, 10 ठीक अब यहाँ पर डबल क्रॉस लगेगा अब आप सोचों कि डबल क्रॉस क्यों लगेग जब आप यह तीसरे नंबर को मंटिप्लाइ करना शुरू करोगे न तो उस लाइन में आपका डबल क्रॉस लग जाएगा और यह टो डिजिट वाले में एक क्रॉस के वल लगेगा यह नियम होता है ठीक है यानि कि निके नीचे अब कुछ नहीं लिखा जाएगा अब 2 को म न इन में इन में यानि कि टेबल पढ़ो इनका तो 2 लिख दो 2 फ़ाइव 215 जैन टैन का टैन का 0 1 केरी 236 और 17 क्योंकि वन कैरी थे इसलिए साथिए अब इसके नीचे कुछ नहीं है के नीचे तो 8 6 और अब दिशन करोगे ना फिर इसके देखिए 5549 9413 वन होजाएगा कैर और 1 और 1 2 और 7 1 8 इस तरीके से आप 3 डिजिट का मंटिप्लिकेशन करोगे अब इसको करते हैं अगर यह नहीं समझ में तो यह आएगा अब समझ में देखो 2 वंज़ा 2 टेवल पढ़िए केवल इसका टेवल इन तीनों में पढ़िए जो आएगा लिखते चले जाएंगे फिर 1 का टेवल इन तीनों में पढ़िए 1 वंज़ा 1 वंज़ा 2 वंज़ा 2 डबल क्रॉस लगेगा क्योंकि यह नियम होता है अगर कभी भी आप 3 डिजिट का नंबर को मंट सबका मितलब एक ही होता है अब टू को इन तीनों मेंटिप्लै करें है टू वंज़ा 2 टू टू जफोर टू वंज़ा 2 अब एडिशन कर दीजिए यहां पर हो जाएगा केवल 25652 यह हो गया आपका आंसर बच्चो अब इसको करते हैं ठीक है देखिए यह आपको समझ में अब इसको भी करते हैं इसको भी देख लीजिए तब वीडियो छोड़ कर जाईए अब टू वंज़ा टू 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 जफोर टू टू जफोर टू टू जफोर लिखो 256 लिखो ठीक अब केवल वन क्रॉस लगाओ वन क्रॉस लगाएंगे थ्री थ्री जफोर नाइन थ्री बेंज़ा टू जफोर टू जफोर टू जफोर टू जफोर अब एडिशन कर दो 1 हो जाएक इसमें carry 7 6 1 ठीक कैसे कि या देखिए इसका टेबल हम इन में पढ़े ये आया और इनका टेबल हम इन में पढ़े यह आया ठीक पढ़ने के बाद आप सबको addition कर दो add कर दो ठीक है add करने suitable यह आपका multiplication का answer होगा तो इतने असानी से हम multiplication कर सकते है 2 और 3 डिजिट के नमबर को ठीक है 4 डिजिट के नमबर करना है आपको multiply तो जब आप करोगे तो यहाँ पर देखो 2 क्रोस लगाए तो 4 डिजिट के नमबर को जब आप करोगे तो इसके नीचे जो step आएगा उसके नीचे आप 3 ऐसे cross लगाओगे ठीक तो तो इस तरीके से फोर डीजिट के नंबर को भी करेंगे असानी से तो यह हो गया मंटिप्लिकेशन अगर बच्चों वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के पास ठीक है चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जो रेड रेड लिख है सब्सक्राइब उसको दबा कर घंटी है कि उसको भी दबा देना ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही अब मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक लेज जाहें दौर जाहें